मुंबई की लोकल ट्रेन शुरू तो हो गई, लेकिन अभी भी काफ़ी ज़्यादा विवाद बना हुआ है। जी हम बात कर रहे हैं दो डोज वाला नियम जनता को नहीं आ रहा है पसंद, क्या है वजह जानेंगे हम इस वीडियो के अंदर। क्यों ले हो रहा है झगड़ा टिकट को लेकर, साथ ही आपको बताएँगे सिंगल डोज लगवा चुके लोगों को कब से मिल रही है अनुमति। वीडियो शुरू करते हैं उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने your smart news channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बात करते हैं सबसे पहले कोरोना अपडेट को लेकर, तो कोरोना के हालात मुंबई से बेहतर हो गए हैं क्योंकि मुंबई से लगभग सभी कंटेनमेंट जोन खत्म हो चुके हैं। इसलिए मुंबई के लिए एक अच्छी खबर यह है कि मॉल, सिनेमाघर, तमाम चीज़ों को पूरी तरह से जारी कर दिया है, जिसमें कहा गया कि जिन्होंने दो डोज लगवा रखी है और साथ ही चौदह दिन का जो टाइम है वो पूरा कर लिया है, उन्हें ही अनुमति होगी। इसके बाद जो है विवाद और बढ़ गया क्योंकि सिंगल डोज लगवाने वालों की संख्या डबल डोज वालों से कई गुना ज़्यादा है, जिसकी वजह से अब उन्हें सफ़र करने को लेकर काफ़ी ज़्यादा जो है अटकलें तेज हो गई कि आखिरकार उन्हें अनुमति कब मिलेगी। ताज़ा सूत्रों के अनुसार जो जानकारी मिली उसके अनुसार बताया जा रहा है कि 20 अगस्त के बाद अनुमति मिल सकती है सिंगल डोज वालों के लिए एक सेपरेट टाइम टेबल के हिसाब से, ताकि किसी को भी लेके तकरार ना हो। एक समय ऐसा है कि इस समय स्टेशनों पर काफ़ी ज़्यादा भीड़ देखने को मिल रही है, जिनमें काफ़ी लोग ऐसे हैं जिन्होंने सिंगल डोज के अलावा डबल डोज दोनों ही जन के बीच में जो है काफ़ी विवाद हो रहा है और कई ऐसे इलाके हैं जहां पे इन विवाद को जो है जन्म हो रहा है। तो सरकार जल्द ही इस मसले को सुलझाएगी और जल्द ही आम जनता के लिए लोकल ट्रेन में सभी को सर्वसम्मति के साथ अनुमति दे दी जाएगी। तो आज के लिए इतना ही। आप देख सकते हैं सड़कों के हालात कितने ज़्यादा ट्रैफिक में हैं, जिसकी वजह से लोकल में जल्द से जल्द अनुमति देना सरकार के लिए अनिवार्य लग रहा है।